Hello friends, good evening. I am here with a new video and very important video. Friends, please watch till end. इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। बाद में आपका कोई क्वेश्चन का आंसर नहीं मिलता है तो आप मेरे से क्वेश्चन कीजिएगा। मैं देख रहा हूं कि आप वीडियो तो देखते नहीं, उसके बाद उसी वीडियो में आपके क्वेश्चन का आंसर होता है, लेकिन आप बार बार यूट्यूब पे क्वेश्चन करते हैं, टेलीग्राम चैनल पे क्वेश्चन करते हैं, सर ये क्या होगा, ये कैसे होगा, कैसे होगा। अरे पहले वीडियो देखो भाई, उसमें आंसर है। और आप ऐसे क्वेश्चन मेरे से करेंगे जो वीडियो में है उसके आंसर, तो फिर मैं उन क्वेश्चन का आंसर दूंगा भी नहीं। तो इसलिए आप वीडियो को पूरा देखिए और आपकी, आपकी कोई वास्तव में कोई प्रॉब्लम है तो आप मेरे को बताइए। आज मेरी RIE bhopal में बात हुई है और क्या-क्या बातें हुई हैं वो मैं आपको बता देता हूं, और आपके जो क्वेश्चंस हैं वो मैं यहां बताता हूं। आज किस, किस सब्जेक्ट के बारे में बात करेंगे। How many aspirants are applied for RIE 4 year and 6 year program, इसके ऊपर बात करेंगे। RIE के लिए कुल अभ्यर्थियों ने कितने ने अप्लाई किया है, उनमें से 4 year and 6 year M S C Ed program के लिए कितने, कितनों ने अप्लाई किया है। ठीक है, वाई marks अपडेशन, कि ये marks update क्यों करवाए जा रहे हैं, और यदि मैं marks update नहीं कर पाया तो क्या अब चांस है कि मैं marks, ये अपडेट नहीं कर पाया, और लैंग्वेज marks update नहीं करने वालों का क्या होगा, ये लैंग्वेज marks update क्यों करवाए जा रहे हैं, और जिन्होंने नहीं किए उनका क्या होगा, इसके ऊपर भी बात करेंगे। When will be rank card release, rank card कब जारी होंगे, मेरिट लिस्ट कब बनेगी, counseling कब होगी, वेटिंग लिस्ट कब आएगी, इस पे भी बात करेंगे, और admi-, admission process कब पूरा होगा, ये भी बात हम इसमें करेंगे। ये सारी बातें आज हुई हैं, मेरी फोन पे काफी देर तक बात हुई है, तो मैं ये सारी बातें डिस्कस करूंगा। और शिखा सिंह पूछती है कि Ajmer में किस मीडियम में पढ़ाई होती है, टेलीग्राम पे पूछ रही हैं। और सुदीप परसाई पूछते हैं कि प्लीज एक्सप्लेन counseling प्रोसेस। और प्रकाश गढ़वीर telegram channel पे पूछते हैं सर du और RIE में मेरा सिलेक्शन हो जाता है तो मैं कौन सा चुनूं। अब यूट्यूब पे बहुत सारे क्वेश्चन आए, मुझे आ, अपना ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट लगाना है, मासूम कह रहे हैं कैसे लगाना है, आपने जो हेल्प हेल्पलाइन नंबर बताए वो इनवैलिड है, फोन ही नहीं लगता, मेल का रिप्लाई देते नहीं, अब क्या करूं। करीना कह रही है कि मेरे marks update नहीं हो, क्या करूं। Saroj Sahu language marks upload नहीं हो रहे, अपडेट नहीं हो रहे। सत्यम कह रहे हैं एमएड के लिए फॉर्म डाला है, क्वालिफाइंग marks डालने की डेट क्या है। 2 ईयर B Ed की भी बात करेंगे। दिवाकर कह रहे हैं sir after 4 year regional B Ed के बाद डायरेक्ट जॉब मिल जाएगा और भी कुछ करना पड़ेगा, इस पर भी बात करेंगे। अर्जुन कह रहे हैं मेरा पेमेंट नहीं होता, क्या अब हो सकता है? तो अर्जुन जी आपको तो मैं यही जवाब दे देता हूं, अब कोई पेमेंट नहीं होगा, सब बात है। गोपाल कह रहे हैं रीजनल B Ed एग्जाम होगा कि नहीं, ये बात करेंगे, लेकिन इसमें क्या बात है, एग्जाम तो कैंसिल ही हो गए। गोपाल जी, सीईई कैंसिल हो चुका है, तो यह ये एग्जाम नहीं होगा, सीईई कैंसिल हो चुका है। नम्रता कह रही है कि sir I have applied for 2 year MEd but didn't got message और any notice regarding updating marks, can I update marks now? इस पे बात करेंगे। अली प्रिया पूछती हैं NERIE merit list कब आएगी, कब पब्लिश होगी? अशोक कुमार कह रहे हैं कि मेरी बेटी ने बीएससी बीएड किया है और ऐसा मैसेज भी आया, आया है, वह पासवर्ड, पासवर्ड और यूजर आईडी भूल गए, गई है, तो अब क्या करूं? शिवानी नरूका, बीए बीएड के लिए लैंग्वेज marks अब अपडेट हो, अपडेट हो सकता है क्या? विशाल मोगिया, विश्वजीत चंदेल और शिवम पूछते हैं rank card कब आएगा सर? और शुभ स्मिता पूछती हैं हेल्पलाइन नंबर मांग रही हैं, ये हेल्पलाइन नंबर पूछ रही हैं, और जबकि पिछले वीडियो में मैंने आपको हेल्पलाइन नंबर और मेल, ईमेल आईडी दिया था। हरिरोग कह रहे हैं sir you please tell us the fee details of, of RIE Mysore. तो फ्रेंड्स ये आपने देख लिए कि इतने सारे, अ, जो, अ, प्रश्न हैं उनके हम, अ, जवाब आज इस वीडियो में देने वाले हैं। चलिए पहले देखते हैं कि कोई नया अपडेट है क्या। तो ये देखिए पहले, यहाँ कोई नई बात नहीं है। Due to the second wave of pandemic COVID nineteen the CEE 2020 has been cancelled. Merit list will be prepared on the basis of marks of the qualifying examination. और ये यहाँ बता दिया थर्टी फर्स्ट अगस्त है, ये, ये क्वालिफाइंग marks update करने की लास्ट डेट थी। ठीक है, ये जो पुरानी बातें ही हैं, कोई नई बात नहीं। तो फ्रेंड्स बात करता हूं मैं, आप चूके क्यों? ये आप देख रहे हैं, ये जो मेरे एनालाइज, मेरे यूट्यूब चैनल का एनालाइसिस करें तो यहाँ देखिए आप कैसे चूके थे। तो मेरे जो चैनल के ऊपर जो, अ, सब्सक्राइब लोग हैं वो कितने लोग चैनल देख रहे हैं, 27.9% ओनली सब्सक्राइब, अ, जो व्यूअर्स हैं, और नॉट सब्सक्राइब कितने हैं, 72.1%। ये लोग और इन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इसी वजह से, इसी वजह से आपके marks update रह गए हैं। अगर आपको जानकारी चाहिए और आपको ऐसा कि कोई चूक नहीं हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप अगर सब्सक्राइब नहीं करते तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं साफ-साफ बोलता हूँ। अगर आपको अनसब्सक्राइब करना है तो कर दीजिए, सब्सक्राइब करना तो कर लीजिए, लेकिन बार-बार फिर आप करते हैं सर ये नहीं मिला, वो नहीं मिला, मेरे को सूचना नहीं मिली, मेरे को तो आज पता लगा है, आपका वीडियो आज देखा है। अरे भाई आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन को भी दबा दीजिए, जिससे आप, आपको इसके नोटिफिकेशन टाइम से मिल जाएगी वो वीडियो आ रहा है। मैं इससे RIE से रिलेटेड सारे वीडियो बनाऊंगा, जैसा पिछली बार जिम्मेदारी के साथ बनाऊंगा, जिम्मेदारी मान के बनाऊंगा। तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए, पसंद आए तो लाइक भी किया कीजिए, शेयर भी किया कीजिए। मैं ज़्यादा प्रमोट नहीं करता मेरे वीडियोस को, ये मेरी ड्यूटी है। आगे अब मैं प्रश्न जो मुख्य बात पे आता हूं कि how many aspirants are applied for RIE 4 year and 6 year programme. तो आज जो बात है ये दोस्तों, उसके अनुसार फिफ्टी थाउजेंड, फिफ्टी थाउजेंड यानी पचास हजार लोगों ने फोर ईयर B Ed और six year M Ed, M S C Ed programme के लिए अप्लाई किया है। यानी लगभग एक लाख एक लाख फॉर्म गए हैं जो two year B Ed, M Ed इन, इनके लिए, B S C B Ed के लिए, प्रारंभ सबके लिए। लेकिन उसमें से four year B Ed programme, six year M S C Ed programme के लिए प्रारंभ के भी इनमें, तो इनके लिए टोटल पचास हजार फॉर्म आए। ये मेरी आज बात हुई है, ये कंफर्म न्यूज है, ठीक है ना। अब चलते हैं आगे कि ये marks update क्यों कराए जा रहे हैं। तो दोस्तों ये बात भी अब कर ही लेते हैं कि marks update क्यों कराए जा रहे हैं। चलो बात करते हैं क्यों। तो marks update कराने का कारण है ये कि बहुत से बच्चों के जो marks थे वो टाई हो गए, हो चुके थे टाई, वो लिस्ट तैयार कर रहे थे, तो क्योंकि लोगों के पास कितने कितने marks आ रहे थे, hundred, hundred percent, ninety nine percent, ninety eight percent, तो ऐसे मार्क आ रहे, marks आ रहे थे। तो वहां क्या दिक्कत आ गई, दिक्कत आ गई तो फिर उन्होंने फिर क्या कि मेरिट किस प्रकार से बनेगी, तो उसमें एक सिस्टम होता है कि जिसकी ज़्यादा एज होती है उसको पहले लिया जाता है, अल्फाबेटिक दिया लिया जाता है कि जिसका ए बी सी डी के हिसाब से भी लिया जाता है। लेकिन एक तरीका और निकाला गया है कि लैंग्वेज marks भी अपडेट करा लिए जाएं तो ये इसमें और सुविधा रहेगी। तो ये marks आपके अपडेट इसलिए हो रहे हैं कि अच्छा, कई के लोगों के पास मैसेज नहीं आए, उनके पास अगर जरूरत पड़ी तो मैसेज आएगा, आएगा मैसेज उनके पास भी। अगर फिर से कहीं टाई होने की कंडीशन होती है, यानी कई लोगों के पास मैसेज नहीं आया है, इसका मतलब टाई की कंडीशन वहां नहीं है, और टाई की कंडीशन फिर आई कहीं तो आपके पास मैसेज आएगा, और आपके पास मैसेज आती है आपको अपने marks update करने, ध्यान रखिएगा आप, टाई की कंडीशन होगी और आपको वो कॉल करें या आपके पास मैसेज आए, मेल आए, तो आप फटाफट अपने marks update करेंगे, ध्यान रखेंगे आप। अब ये आगे पूछ रखा है कि यदि मैं marks update नहीं कर पाया तो क्या आप चांस है? बिल्कुल चांस नहीं है, उन्होंने साफ मना कर दिया है, marks update नहीं कर पाए तो कोई चांस नहीं है। और लैंग्वेज marks update नहीं करने वालों का क्या होगा? तो देखिए, जिन्होंने marks update कर दिए लैंग्वेज के वो ठीक है, नहीं करे तो भी कोई बात नहीं, उनका मेरिट लिस्ट में नाम आएगा। प्लीज डोंट पैनिक, घबराएं नहीं, आपका नाम मेरिट लिस्ट में जरूर आएगा। मेरिट बनेगी तो मेरिट में आपका नाम अगर ऊपर आ रहा है तो आएगा, ये लैंग्वेज marks की वजह से नहीं रुकेगा। आपने फॉर्म भर दिया है, फीस दे दी है, तो मेरिट लिस्ट जब बनेगी तो मेरिट लिस्ट तो सिर्फ लैंग्वेज marks की वजह से आपकी मेरिट लिस्ट ऐसा नहीं रुक जाएगी। लेकिन अगर marks update का आपके पास कोई मैसेज है तो आपको जरूर करना। अब आगे पूछ रहे हैं कि rank card कब जारी होंगे। Rank card दस दिन के अंदर अंदर जारी हो जाएंगे। दोस्तों जो सूचना मिली है मेरे को, ए, मैंने बताया था आपको, काफी देर बात हुई है, दस दिन के अंदर rank card जारी हो जाएंगे। और फिर rank card जारी होने के बाद ये लिस्ट बना करके आर आईज को भेज देंगे, मैसूर, Ajmer, Bhubneshwar, ठीक है, और भोपाल की तो भोपाल में रह जाएगी। और फिर फिर उसके आधार पर एक लिस्ट और बनेगी जो रिलेटेड RIE बनाएगी। तो फिर उसके बाद वो लिस्ट बनाएंगे, वेटिंग लिस्ट भी बनाएंगे। कई कई RIE हैं, जैसे मैं RIE Bhubaneswar है, वेटिंग लिस्ट बाद में जारी करती है, कई कई RIE साथ के साथ ही जारी करते हैं, Ajmer वाले साथ के साथ ही जारी करते हैं, तीन गुना अभ्यर्थी वेटिंग लिस्ट में डाल देते हैं। जैसे राजस्थान के लिए नौ सीट हैं तो नौ बच्चे तो ले लेंगे, जैसे पांच जनरल की हैं तो पांच जनरल वाले हो गए और पंद्रह वेटिंग लिस्ट में लेंगे, वो मैं बाद में बता दूंगा। और ये इसका जो counseling प्रोसेस है इसके बारे में भी जब counseling होगी तब मैं बता दूंगा। admission process कब पूरा होगा ये और बता देता हूं आपको। इस सितंबर के अंदर अंदर आपका admission process पूरा होना है। पंद्रह दिन के अंदर अंदर आपकी ये जो ए, ए, ये rank card भी आ जाएंगे और लिस्ट भी बन जाएगी। उसके बाद RIE इसके पास जाएगी, RIE अब वेटिंग लिस्ट, मेरिट लिस्ट और वेटिंग लिस्ट बना के counseling डेट घोषित कर देगी। ठीक है, तो ये तो हो गए आपके मुख्य मुख्य आपके जो प्रश्न थे उनके उत्तर। अब शिखा सिंह का जवाब देता हूं, Ajmer में किस मीडियम में पढ़ाई होती है। तो देखिए शिखा सिंह, और आप सब लोगों को बता देता हूं, Ajmer और bhopal में बाईलिंगुअल बायोलिंगुअल लिंगुअल पढ़ाई है, द्विभाषी, यानी हिंदी में भी होती है और अंग्रेजी में भी होती है। तो आपको घबराने की बात नहीं है। इंग्लिश इंग्लिश और हिंदी दोनों में पढ़ाई होती है। RIE Ajmer में इंग्लिश और हिंदी दोनों में पढ़ाई होती है। आ तो ठीक है, तो आप लोग अब दोबारा ये क्वेश्चन नहीं करें, इसलिए मैंने आपको बता दिया। ये जो प्रकाश गढ़वीर कहते हैं du या RIE में से क्या चुनूं, आपकी सुविधा अनुसार चुनिए। du भी बहुत बढ़िया इंस्टीट्यूट, du के भी दिल्ली यूनिवर्सिटी में बहुत बढ़िया इंस्टीट्यूट है, RIE भी कम नहीं, यानी इन दोनों की तुलना करें ना तो ऐसा ही हो गया जैसे कोई सोने के आभूषणों की तुलना करना हो गया। ये दोनों बहुत बढ़िया इंस्टीट्यूट हैं, ठीक है ना। तो आप कहीं भी जा सकते हैं आपकी सुविधा के अनुसार। ठीक, फीस को देख लीजिएगा, फैकल्टी दोनों में बेहतर हैं, बहुत बढ़िया, वो कोर्स तो सेम होता ही है, तो आप कहीं भी जा सकते हैं। बस RIE का ये है, ये सिर्फ एजुकेशन के लिए ही समर्पित है। RIE बनाने का मकसद था, ये टीचर बनाने के इंस्टीट्यूट है, ये अलग से है, बस और कोई अंतर नहीं है। तो आप du को भी चुन सकते हैं, RIE को भी। RIE को अगर हो जाता है तो आप थोड़ा प्रेफरेंस दीजिएगा, घर से ज्यादा दूर नहीं हो तो RIE में जाइएगा। मासूम ये प्लीज एक्स सुदीप परसाई करें प्लीज एक्सप्लेन counseling प्रोसेस, तो counseling प्रोसेस में बाद में एक्सप्लेन कर दूंगा, पुराना वीडियो देख सकते हो और नई कोई चीज आई तो बता दूंगा। मासूम जो ईडब्ल्यू सर्टिफिकेट लगाने की बात कर रहे हैं, तो मासूम जी ये ये सर्टिफिकेट आपका बाद में लगेगा, अभी कोई जरूरत नहीं है। counseling प्रोसेस में सब चीजें लगेंगी। और साथ साथ आपने लिखा है कि वो जो आपने हेल्पलाइन नंबर बताए थे वो इनवैलिड है, फोन ही नहीं लगता, मेल का रिप्लाई नहीं देते। तो देखिए मैंने आपको जो फोन नंबर बताए हैं वो वैलिड हैं और मेल का रिप्लाई नहीं देते वो अलग बात है, क्योंकि ये प्रोसेस चल ही रहा है, बस अब ये जल्दी से तैयार हो जाएगी आपकी जो मेरिट लिस्ट बननी है, rank card जल्दी से तैयार हो जाएंगे।
करीना marks update नहीं होते तो अब आप कुछ नहीं कर सकते, कोई कुछ नहीं कर सकता। सरोज साहू के लैंग्वेज marks अपलोड नहीं हो रहे तो कोई बात नहीं, नहीं हुए तो कोई बात नहीं, आपकी मेरिट में नाम आ जाएगा अगर आपका marks ऊंचे हैं तो। सत्यम ने जरूर कहा है कि एमएड के लिए फॉर्म डाला है तो क्वालिफाइंग marks डालने की डेट क्या, तो बीएड और एमएड की अभी कोई डेट नहीं आई। क्वालिफाइंग marks जो अभी यूनिवर्सिटी के एग्जाम्स हो जाएंगे आपके, और जब अपने आपका रिजल्ट आएगा तभी तो डालेंगे ना। कई बीएड के जो आपने बीएड के आप फाइनल ईयर में हैं और आपका रिजल्ट आना है तो आप marks तभी तो अपडेट करेंगे। हाँ, कई पुराने लोग हैं उन्होंने तो पहले से डाल दिए होंगे, ठीक है। तो और जो बीएड के लिए उन्होंने ग्रेजुएशन के marks जो पहले पिछले साल से पास किए वो तो डाल दिए होंगे, जो नए हैं इसी साल जो जो एग्जाम में बैठे हैं वो अब डालेंगे। और दिवाकर जी जो पूछ रहे हैं वो very important question, four year regional BEd के बाद डायरेक्ट जॉब मिल जाएगी या और भी कुछ करना पड़ेगा? देखिए, थर्ड ग्रेड में जाने के लिए बीएड के बाद आपको सी टेट करना पड़ेगा, या एम जो एमपी के हैं तो एमपी टेट करना पड़ेगा, राजस्थान के हैं तो आपको रीट का एग्जाम देना देना पड़ेगा, यूपी के हैं तो यूपी टेट देना पड़ेगा। यानी रिलेटेड स्टेट की आपको जो टीचरी का जो टीचिंग का जो एग्जाम है, टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट, वो पास करना पड़ेगा, ठीक है ना। सी टेट का मतलब है सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट, तो वो आपको पास करना पड़ेगा। हाँ, सेकंड ग्रेड और फर्स्ट ग्रेड के लिए, लेक्चरर के लिए ये कोई जरूरी नहीं है, तो ये एग्जाम आपको पास करने पड़ेंगे सीधे कोई नहीं। हाँ, प्राइवेट सेक्टर में आपको लेके जाएंगे, आपकी प्राइवेट सेक्टर में आपको इसमें प्रेफरेंस मिलेगा, आपकी प्लेसमेंट है, प्लेसमेंट स्कूलें आएंगी वहां पे और आपका प्लेसमेंट होगा, आर आई वहां बुलाती है, तो प्लेसमेंट प्रोसेस से आपको तुरंत जॉब मिल जाएगी, ऐसा है। और ऐसा मैंने सुना है कि हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट है आर आईज में, जो Ajmer है, bhopal है, मैसूर है आदि, जो जितने भी आर आईज हैं वहां हंड्रेड परसेंट counseling रिकॉर्ड है, तो आपको जॉब मिल जाएगी। अब की बार दिक्कत आई बताई, मैंने कल अंकित सर से बात की थी तो वहां बताया कि अब की बार जो इस साल है वो प्लेसमेंट में दिक्कत आई थी, तो हर बार नहीं आएगी, ऐसी कोई बात। अर्जुन का पेमेंट नहीं हुआ तो अब क्या हो सकता, कुछ नहीं हो सकता अर्जुन, आप लोग मेल करके बात कर, आप खुद भी कर सकते हैं, देख लीजिए अगर कुछ हो जाए तो, लेकिन यहां कुछ नहीं है। गोपाल ने जो पूछा उसका जवाब दे दिया है कि बीएड एग्जाम हो गई, ये तो कैंसिल हो गया पहले। और Namrata sir, I have applied for two year MEd but didn't get got message और any notice regarding updating marks, can I update my marks? तो नम्रता अभी आया ही नहीं है। Two year M Ed and two year B Ed के लिए जो नोटिस या जो मैसेज है वो आपके पास आए तो आप अपने marks update कर सकती हैं। अलीप्रिया, NERIE सिर्फ 2 ईयर B Ed के लिए है, 4 ईयर B Ed के लिए नहीं है। B S C B Ed या उस, और कोई प्रोग्राम नहीं, वहाँ 2 ईयर B Ed का प्रोग्राम होता है, तो उसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा। पहले ये प्रोसेस पूरा होगा और आपका जो NERI का नीरी का बाद में आएगा, ठीक है। और Ashok Kumar ji, password user ID आपकी भूल गए हैं तो ये तो आप वहीं आप संपर्क कर लीजिए, मेल आईडी आपको मेरे पिछले वीडियो में मिल जाएगी, तो आप वहां संपर्क कर सकते हैं। तो पासवर्ड और यूजर आईडी वहां से प्राप्त कर सकते हैं, या आप इसकी ई मित्र की मदद ले सकते हैं। शिवानी नरूका कहती हैं बीए बीएड के लिए लैंग्वेज marks अब अपडेट, ये तो मैंने जवाब दे दिया, नहीं होंगे अब, कोई, कोई दिक्कत भी नहीं है, क्योंकि आपके marks तो पहले से ही उसमें बीए बीएड के लिए इंग्लिश वगैरह के तो आपने पहले से ही डाल रखे हैं। विशाल, क्योंकि आपको तो टोटल marks पहले ही डाल रखे हैं ना। ये मैंने बता ही दिया rank card कब आएगा। और शुभ स्मिता हेल्पलाइन नंबर मांग रही हैं सर यू, और ये हरी रोक पूछ रहे हैं, sir you please tell us the fee detail of RIE Mysore. Yes sure, मैं ट्राई करूंगा कि आपको मैं ये फी डिटेल भेज दूं, मेरे telegram channel से जुड़ जाइएगा। और पॉसिबल है कि मैं एक आध दिन में एक वीडियो भी बना दूं, मैंने ढूंढ लिया है, वो पिछले साल का मेरे को मिल गया है। मासूम जी और शुभस्मिता जी, मैं आपको हेल्पलाइन नंबर दोबारा देता हूं, ये यहाँ आप कॉल कर सकती हैं हेल्पलाइन नंबर में। ये देखिए zero seven double five two double six one four six seven and zero seven double five two double six four one four six eight, ये दो नंबर हो गए। और यहाँ जो ये जो ईमेल आईडी, ये ईमेल आईडी है, ये देखिए N C E R T C E E twenty twenty help at है, तो इसको एट को आपको कैसे लिखना है, ये एट है, इसको आपको ऐसे लिखना है, ठीक है। और आगे लिख रखा मेल डॉट कॉम, तो डॉट आपको ऐसे लगाना है। एक बार डॉट और लगा के बताता हूं खाली जगह के ऊपर, ये लो आपको डॉट ऐसे लगाना, डॉट कॉम, ये मेल आईडी है। मैंने आपको अच्छी तरीके से समझा दिया है और I think आप संतुष्ट हुए होंगे। और आगे भी कोई आपका क्वेश्चन हो तो इनके अलावा कोई क्वेश्चन हो तो मेरे से क्वेश्चन करेंगे और मेरे telegram channel से जुड़े रहेंगे, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। एक बार मैं फिर से कहूंगा, अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज, ताकि आपको ये सारी प्रोसेस है समय समय से बताता बताता रहूँ, प्रॉमिस करता हूँ कि मैं आपको बताता रहूंगा, मेरी ड्यूटी मान के मैं ये काम कर रहा हूँ। और कोई ऐसा कोई आप सोच रहे हो लोभ लालच वाली बात कुछ भी नहीं है, तो आप है ना सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक और शेयर भी कीजिए, दूसरे बच्चों को भी इसका लाभ मिले। ओके फ्रेंड्स, फ्रेंड्स अगले वीडियो में फिर मिलता हूं, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।